प्रोहा में 3 बजे तक का 52 फीज दी रहा, मेरट में 3 बजे तक का 50% 47 दर्श्टराओ 6 फीज दी रहा, बागपत में 3 बजे तक मतदान 42 फीज दी रहा, गौतम बुद्धनगर में 44 फीज दी मतदान रहा, जहांसे महेश शर्मा प्रत्याशी हैं BGP की तरफ से, मेरट से, आपको एक एक जानकारी दे रहे हैं और साथी वो तस्वीर भी दिखा रहे हैं कैसे बढ़ चड़ कर जो तमाम मतदान आता है जो वोटर्स हैं अपना वोटकास्ट करने के लिए पहुच रखे हैं क्योंकि आप धेरे धेरे दिन भी डल रहा है धूब भी ढल रही है और इसलि मतादिकार का अस्तमाल जरूर करें लोग तंतर के महापर्व में अपनी भागेदारी जरूर दर्च करवाने के लिए पहुचें चार जून को नतीज़ा आएंगे और उसी के लिए आज मतदान चल रहा है अम्रोहा में तीन बजे तक बावन फीज जी मतदान रहा है अलिग बाग पावन गौर्ड बुलंदे शहर से प्रशान कुमार हमारे दो सहिगी जुड़ के हैं प्रशान की कैसी तश्विरे प्रशान जरbon ग्यूदा है यहां जो मतदाता है वो अपने मत का इस्तेमाल करके आए है आप लोग अपना निशान दिखाई आप लोगों ने बोट कर दिया है तो यह सभी वो मतदाता है जो बोट करके आए है मेडम क्या नाम आपका रेखा अच्छा रेखा जी आपने बोट किया है किन मुद्दों को ल किस मुद्दे को लेके आज आपने बोट किया है कि हमारे करतब है कि अपने देश के हम भरादेश के नागरिक है तो हमें वोट जरूर देना चाहिए क्या नाम आपका राजीव गुमार गुपता राजीव जी क्या सोच के आज आपने बोट किया है और किन मुद्दों को लेकर देश प्रगति करें और सुरक्षा की द्रस्टी से क्योंकि हमारे सरकार है उसे हमको सुरक्षा बहुत प्रदान करी है प्रगति प्रदान करी है डि किन मुद्दों को लेकर आज आप चुनावी करने हैं। कि देखिए आपके जो मुझूदा सांसत थे दो बार सांसत चुले गए तीसरी बार फिर से चुनावी मैदान में क्या उन्होंने बिकास किया है। हमारे बुलेंशर में अच्छा भी कास भूा है और पहले गाहों जैसा लगता थैं जब मेरी शाधी ती अब मेरेको तो बहुत अच्छा अहल लग रहा है बागपस से हमारे सयोगी यहां से जुड़े हुए हैं राजकुमार सांगवान आरली प्रत्याशी यहां से हैं त्रिकोडी मुकालबा यहां पर भी पावन देखने को मिल रहा है वोटर्स में कितना उच्सा है वोटर्स के मुद्ध कैं है कि चुनावों को लेकर जरा बाच्वीत करें तरीके से उसका हम लोगों ने आकलन किया है वहां हम मौझूद हैं बूत नमबर 127-29 यह मेरे पीछे आप देख सकते हैं यहां बोटिंग की प्रक्रिया है वो लगातार चल रही है लेकिन उसके साथ साथ आपको बता दूँ के सुभा 7 बज़े से लेके और तकरीवन 11-12 बज़े तक मद्दान अच्छी खाजी संख्या में हुआ लेकिन उसके बाद में जैसे दूब बढ़ती गई तो मद्दाताओं की संख्या कम होती चली गई लेकिन उसके बाद में अब फिर से जो मद्दाता है वो अपने घरों से निकलने लगे हैं आप अभी बोट डाल के आए हैं क्या कुछ मुद्दे हैं आपके दुमाग में क्या कुछ सोच के बोट आपने डालाए है मुद्दे है जी अच्छा काम हो और अच्छा कनी लिट आए जिसको हमने बोट दी वोई जित्ते हमने अभी बोट किया सुबह से ज्यादा बीट थी अब तक का पिछले चुनावों की बातचीत करें तो पिछले चुनावों में बीजीपी की यहां से जीत हुई थी डॉक्टर सत्पाल सिंग की आप आरेल्डी और बीजीपी साथ में हैं इसको लेकर इनका क्या कहना है आई आई और तमाम जो और जो मददाता हैं वो भी अपने बोट करके बाहर निकल रहे हैं अभी आप बोट डालके आई क्या कुछ मुद्दे हैं आपके दुमाग के अंदर बोट डालने के बाद बाद हैं अब यहाप बोड डालके आए हैंप क्या और वोड डालने हैं अब यहारामन्दिर बनी गा इसलिए बोड़े रहे हैं बीजेपी से डशुषा सथाफवाल सांसर थे अब अब यह इन पर याज़िय वांधी के है बीजेपी आरेल डिगटवंदन को अगर आप याँंग, लेकिन बीजेपी को जारी हूँ आ ये तो हो गया उड़ टो बीजेपी की तरफ ये है तो बहुस्तोच को सोचके वौत देले हैं, आप भी आप पहुंची है, क्या कुछ解 क्छोर मुद्दे हैं je मेरे दिमाग में मुद्धा है एक तो बेरोजगारी और सुरक्षा तो है ही है शुरक्षा में तो कोई कमी नहीं है यहां पे सब कुछ बहुत बढ़िया है बस बच्चों को जो है बेरोजगारी की वज़े से जो है हमारे युवा वर्क जो है वो डिस्टप है अब भी यहां क्या कुछ मुद्धे हैं क्या को सोच कि आप बोट डालने पहुँचे हैं तो आपने सुना कि यह जाटलेंड है जाटलेंड में गन्ना किसानों का एक मुद्धा बहुत बढ़ा मुद्धा होता है तो यहां किसानों का भी कहना है कि अच्छा खासा पेमेंट यहां मिल रहा है सुरक्षा मिल रही है हाँ बेरोजगारी एक कंसर्न यहां के लोगों का जरूर है उसके और भी जो भी सरकार आए उसको ध्यान देना चाहिए लेकिन जातर लोग जो है वो अपने चेतर का विकास चाते है उसके सासा जो आरेल्ड और बड़ी का गढ़बंदर है उसको भी मजबूती के रूपर देख रहे है प्रिक नातर आए उसके साथ आए जो आरेल्ड आए आए उसके साथ आए जो आए इसके साथः आए आए जो आए जो आए आए जो करते हैं